आज मैं बहुत एक्साइटेट हूं क्योंकि मैं आज बोकट ही दिनों बाद वीडियो कप्लोड कर रही हूं आज मैं आज आपको बताने वाली हूं कि मुझे बेबी करल हुई 17 जून को मुझे सेज़ेरियन डिलेवरी से हुआ तो मैं बहुत ही ज्यादा बीजी थी और मुझे ऑप्रेशन हुआ और मुझे बेवी की भी देखवाल करने पड़ती है मुझे ब्रेश फेडिंग कराना पड़ता था और मेरी थोड़ी तबियत बिगड़ गई थी जिसके करनल मैं वीडियो अप्लोड नहीं कर पाई थी तो मैं बताना चाहती हूँ कि मैं आपको आज इंटर्ड्यूस कराना चाहती हूँ अपने बेवी गर्ल से दिखाना चाहती हूँ उसके लिए मैं बहुत ही ज्यादा एकसाइटेड हूँ तो आज मैं बोला चाहती हूँ कि मैं एक डेर महीने से मेरे तबियत ठीक नहीं थी और मुझे ज़ेरियन हुआ उसके चार-पांस दिन बाद मुझे टाइफ़ड और यूरिन इंफेक्शन हो गया जिसके कारण मैं फिर से हॉस्पिटल में एडमिट हो गई थी तो हॉस्पिटल में एडमिट होने के कारण मैं बहुत जादा वीक हो गई थी मेरे बहुत सारे मेडिशिन चल रहे थे तो मैं पांच दिन तक हॉस्पिटल में एडमिट थी तो उसके बाद मैं रिलीज हुई और उसके बाद मेरे बहुत सारे मेडिशिन चल रहे थे तो मुझे रिकवर होने में टाइम लग गया तो मैं इसलिए विडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी तो गाइस मैं आज आपको अपने बेबी से मिलाती हूँ मुझे बहुत एकसाइटमेंट हो रहा है कि मैं आज आपको बेबी गर्ल से मिलाऊंगी यह है मेरी बेबी गर्ल यह देखिए बिटा हलो बोलो हलो यह भी वन मन्थ 19 डेज की हुई है यह खेल रही है अभी मैंने फिडिंग कराया है हलो बोलो बिटा हलो इसे बारिश हो रही है जिसके करण मैंने इसे कैप पेना दिया फूल टी-शिट पैनाया है बच्चे को बहुत जल्दी ठंडी लग जाती है जिसके कारण मुझे यह सेफटी लेना पड़ा हलो बोलो बिटा हलो बहुत बिजी हो जाने के बाद मैं इसलिए वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थे जानी तबीत भी ठीक नहीं थी मैं सोच रही अब वीडियो का अपलोड कर ओए और आप वीडियो को आप लगवाज्यु को अपने बहुत ज्यून से आप मेरे वीडियो को और मेरे वीडियो के निचे comment भी drop कर सकते हो ओके फ्रेंड्स बाइ बाइ टेक के और यह सेल्फ बाइ I will see you in next video